सोशल मीडिया, इसके बिना आजकल सोच पाना भी मुश्किल है। सोशल मीडिया में फेसबुक आता है, इंस्टाग्राम आता है, स्नैपचैट आती है, व्हाट्सएप आता है, आपका ट्विटर हैंडल आता है और बहुत सारी और भी ऐप्स हैं और इसी के ज़रिए लोग कहीं ना कहीं कनेक्ट करते हैं, बिज़नेस अपना प्रमोट करते हैं, बिज़नेस करते हैं और बहुत सारी चीज़ें जो है इसी पर चलती है और सरकार भी कहीं ना कहीं इस पर दारोमदार रखती है। जो भी सेलिब्रिटी है वो भी इसी के ज़रिए बहुत सारे लोगों तक पहुंचता है, बहुत सारे कंटेंट क्रिएटर भी इसी के ज़रिए सामने आए हैं और पिछले कुछ वर्षों में इसने पूरे तरीके से पूरी दुनिया को कहीं ना कहीं अपने कब्ज़े में कर लिया और इसके बिना इस वक्त रहना, जीवन जीना और कुछ पलों के लिए भी इससे दूरी कहीं ना कहीं आम व्यक्ति को डिप्रेशन तक ले आती है। और इसी चीज़ को देखते हुए थोड़ी देर पहले ही ट्विटर के जो मालिक हैं एलोन मस्क, उन्होंने साफ तौर पर यह कह दिया कि अब जो भी वेरीफाइड अकाउंट है ट्विटर पर, उनको अगर अपना अकाउंट आगे चलाना है तो मंथली सब्सक्रिप्शन जो है वो देनी पड़ेगी और अगर आपको ब्लू टिक चाहिए तो उसके लिए भी आप पे कर सकते हैं। कहीं ना कहीं वो चीज़ें विवादों में भी रही, लेकिन वो अभी चल रही है और लोग ट्विटर पर जो वेरीफाइड हैं वो सब्सक्रिप्शन पे कर रहे हैं। और अब बात आती है फेसबुक और इंस्टाग्राम यूज़ करने वालों के लिए ये बेहद ज़रूरी खबर है, ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि आने वाले समय में आपको भी मंथली फेसबुक और इंस्टाग्राम यूज़ करने के लिए पे करने पड़ेंगे पैसे। यानी कि जो भी फेसबुक और इंस्टाग्राम यूज़ कर रहे हैं वो वेरीफाइड अकाउंट है, उनको ब्लू टिक चाहिए या उनके पास पहले से ही ब्लू टिक है, तो आने वाले समय में आपको मंथली सब्सक्रिप्शन लेनी पड़ेगी। मार्क जकरबर्ग ने ये क्लियर कर दिया है। आपने देखा होगा थोड़े वक्त पहले ही एलोन मस्क ने भी ट्विटर के साथ ऐसा ही किया और ट्विटर अकाउंट जिनके वेरीफाइड है, जो ब्लू टिक वाले हैं, उन्हें पे करना पड़ रहा है, मंथली सब्सक्रिप्शन लेनी पड़ रही है। और अब आने वाले समय में फेसबुक और इंस्टाग्राम वेरीफाइड अकाउंट जो है, या फिर आप वेरीफाइड करना चाहते हैं, आपकी ब्लू टिक है या आपको ब्लू टिक लेना है, उसके लिए भी आपको पैसे देने पड़ेंगे, मंथली सब्सक्रिप्शन लेनी पड़ेगी। अगर ऐसा नहीं होगा तो शायद जो ब्लू टिक वाले हैं वो आगे अपना अकाउंट उस तरीके से नहीं चला पाएंगे। सोशल मीडिया कंपनियों की तरफ से फ्री का धंधा बंद किया जा रहा है। जहां कुछ वक्त पहले ट्विटर ने पेड ब्लू टिक सर्विस शुरू की थी, इसके लिए कंपनी प्रति माह 11 से 14 डॉलर चार्ज वसूल रही है। अब ट्विटर की राह पर मेटा कंपनी चल निकली है। मेटा की तरफ से ऐलान किया गया है कि वो फेसबुक और इंस्टाग्राम ब्लू टिक के लिए चार्ज वसूलेगी। मतलब अगर आप फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम पर प्रीमियम वेरिफिकेशन सर्विस चाहते हैं तो आपको सब्सक्रिप्शन मॉडल पर आना होगा। मार्क जकरबर्ग ने ऐलान किया है कि वो मेटा ओन्ड फेसबुक और इंस्टाग्राम वेरीफाइड सर्विस के लिए वेब यूज़र्स से हर माह 12 डॉलर और आईओएस यूज़र्स से हर माह 15 डॉलर के हिसाब से चार्ज करेंगे। फिलहाल इस सर्विस को ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में शुरू किया गया है। ऐसी उम्मीद है कि जल्द अन्य देशों में फेसबुक और इंस्टाग्राम पेड सर्विस को लॉन्च कर दिया जाएगा। बता दें कि अभी तक ये सर्विस पूरी तरह से फ्री हुआ करती थी। जकरबर्ग ने कहा है कि ये एक सब्सक्रिप्शन सर्विस है।
इंस्टाग्राम और फेसबुक पेड सब्सक्रिप्शन मॉडल में यूज़र्स को कुछ खास सर्विस ऑफ़र की जा सकती है। साथ ही एचडी वीडियो अपलोड करने के साथ ही कई अन्य सर्विस दी जा सकती है। बता दें कि अभी तक फेसबुक और इंस्टाग्राम पर मशहूर लोगों को ब्लू टिक वेरिफिकेशन दिया जाता था। इसमें क्रिएटर्स, कंपनियाँ, ब्रांड्स शामिल थे। तो तैयार हो जाइए अगर आप चाहते हैं कि आपका अकाउंट वेरीफाइड रहे और उस पर ब्लू टिक रहे या फिर आप खरीदना चाहते हैं तो आपको ये मंथली जो सब्सक्रिप्शन है इसके लिए पे करना ही पड़ेगा। अभी तो न्यूजीलैंड ऑस्ट्रेलिया में शुरू हो रहा है, बहुत जल्द ये इंडिया में भी इसकी शुरुआत हो जाएगी। फिलहाल दीजिए इजाज़त, ब्रजेश अफ्तार के साथ Rahul Singh, the State Sentinel के लिए नमस्कार।